नमस्कार मित्रों, इस समय लोग जिस चीज़ की अधीरता से प्रतीक्षा कर रहे हैं वो है एक दिसंबर की तारीख, यानी Animal फिल्म की रिलीज डेट। लेकिन उससे भी ज़्यादा प्रतीक्षा Animal के ट्रेलर की की जा रही थी, क्योंकि आठ दस दिन बचे हैं फिल्म के रिलीज़ होने में और अभी तक ट्रेलर आया नहीं है, आ जाना चाहिए था। लेकिन अब यह प्रतीक्षा समाप्त हो गई है। Animal के डायरेक्टर संदीप वेंगा रेड्डी के द्वारा ट्रेलर की रिलीज डेट घोषित कर दी गई है। तेईस नवंबर 2023 ये वो तारीख है जब इसका ट्रेलर रिलीज कर दिया जाएगा। फिल्म रिलीज होने से मात्र सात दिन पहले। अब यहाँ पर एक प्रश्न आता है कि आखिर Animal का ट्रेलर इतनी देर से क्यों रिलीज़ किया जा रहा है? तो मित्रों, ऐसा दो परिस्थितियों में होता है जब ट्रेलर देर से आता है। पहला कारण, जब निर्माताओं को अपने ही उत्पाद पर विश्वास नहीं रह जाता, उन्हें ये आभास हो जाता है कि ट्रेलर देखकर जनता उनकी आलोचना अवश्य करेगी, उन्होंने जो बनाया है वो जन भावनाओं के अनुरूप नहीं है, इसीलिए वो ट्रेलर देर में रिलीज़ करते हैं ताकि कम से कम चर्चा हो पाए, फिल्म के प्रति ज़्यादा नकारात्मक वातावरण न बनने पाए। तो वहीं ट्रेलर के देर से रिलीज़ होने का दूसरा कारण होता है जब मेकर्स फिल्म के बारे में ज़रा सा भी बताना नहीं चाहते हैं। वो मूवी रिलीज़ होने से पहले हर चीज़ छिपा कर रखना चाहते हैं ताकि लोगों की फिल्म के प्रति उत्सुकता और अधिक बढ़ जाए। लेकिन एक परंपरा बन चुकी है, पहले ग्लिम्प्स, फिर टीज़र, फिर ट्रेलर रिलीज़ करना, तो उन्हें विवश होकर ट्रेलर रिलीज़ करना ही पड़ता है। Animal के विषय में भी ये दूसरा कारण ही उचित लगता है, क्योंकि Animal का जो टीज़र आया था, इसकी जो अभी तक कहानी सामने आई है, इसके जो भी गाने रिलीज़ हुए हैं, उन सभी को देखकर यही लगता है कि फिल्म बहुत दमदार रहने वाली है। हाँ, Animal का एक गीत हुआ मैं समस्याग्रस्त है, एजेंडे से भरा हुआ है। यदि हम उसे छोड़ दें तो ये किसी भी प्रकार से छल कपट से दूर, बिना किसी एजेंडे के शुद्ध रूप से एंटरटेनमेंट को ध्यान में रखकर बनाई गई फिल्म लगती है और इसकी एक एक बात जनता का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करती है। हालांकि ranbir kapoor की पिछली फिल्में शमशेरा और ब्रह्मास्त्र अत्यधिक समस्याग्रस्त थीं, तो भरोसा करना कठिन होता है कि सब ठीक ही रहेगा, लेकिन फिर भी अभी तक जो भी हमारे सामने है उसके अनुसार हम कह सकते हैं कि हाँ, Animal ठीक रहेगी। बाकी एक दिसंबर को फिल्म रिलीज़ होने पर ही वास्तविकता सामने आएगी, पर अभी तो तेईस नवंबर की प्रतीक्षा है। उस दिन ट्रेलर रिलीज़ होते ही बहुत सारी बातें स्पष्ट हो जाएंगी। वैसे आप लोग ट्रेलर को देखने के लिए कितना उत्सुक हैं और फिल्म के प्रति आपके क्या विचार हैं वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सियाराम, जय माँ भारती।